Filmy Attraction में आज हम पेश करेंगे Ravi Teja की मच अवेटेड मूवी Krack, जिसकी आईएमडीबी रेटिंग है 7.3 आउट ऑफ 10 और जिसे 95% गूगल यूज़र ने पसंद किया है। मूवी स्टार्ट होती है एक सड़क पे पड़े हुए तीन चीज़ों, 50 के नोट, एक आम और एक किल से, जिसने तीन बदमाशों की जिंदगियां बदल के रख दी। वो कैसे, आइए जानते हैं। तो कहानी कुछ यूं है कि एक reporter most wanted criminal Salim Bhatkal का इंटरव्यू लेने जेल आती है। सलीम उससे कहता है कि उसे 50 का नोट चाहिए, तभी वह इंटरव्यू देगा, क्योंकि 50 रुपए के नोट ने ही उसे सलाखों के पीछे धकेल दिया है और उसे सलाखों तक लाने वाला एक crack minded police officer Shankar है। वह इंटरव्यू में बताता है कि मुंबई ब्लास्ट के 3 साल बाद वह इंडिया आया था, जहां वह एक आदमी मस्तान से मिलता है जो उसे पुलिस से छुपाकर रहने की व्यवस्था करता है। वह न्यूज़ में देखता है कि पूरी मुंबई पुलिस ने उसे पकड़ने के लिए रेड अलर्ट जारी कर दिया है। न्यूज़ देखकर वह मुंबई से जल्द से जल्द निकलना चाहता है, इसलिए मस्ताक को वह नया पासपोर्ट बनाने के लिए कहता है। मस्ताक पासपोर्ट के लिए पुलिस स्टेशन जाता है, जहां पुलिस उसे कहती है कि उसने ऑलरेडी एक ही पते पर 20 लोगों का पासपोर्ट बनवाया है, अब उसे नया एड्रेस देना होगा और उसे फॉर्म वापस कर देता है। मस्तान किराए के मकान की तलाश करता है, जहां उसे 50 रुपए के एक्स्ट्रा बिजली बिल के लिए मकान मालिक से बहस हो जाती है और वह दूसरा मकान किराए पे ले लेता है। मस्तान पासपोर्ट फॉर्म में एड्रेस चेंज करके थाने आता है, जहां उसे पता चलता है कि उसने जो एड्रेस दिया है वह दूसरे थाने के अंतर्गत आता है और उसका नया इंचार्ज इंस्पेक्टर शंकर है। फिर हम इंस्पेक्टर शंकर को देखते हैं जो हवलदार सुब्बा राव के बारे में पूछ रहे हैं। तभी सुब्बा राव आकर उन्हें बताता है कि उनका कल रिटायरमेंट है और उन्हें रिटायरमेंट से बड़ा दुख है। अगले सीन में इंस्पेक्टर शंकर हवलदार सुब्बा राव के साथ सलीम के घर पासपोर्ट इंक्वायरी के लिए जाते हैं। वहां सलीम सुब्बा राव को अपना नाम सत्यनारायण और अपनी पत्नी का नाम अन्नपूर्णा बताता है। इंक्वायरी के बाद सुब्बा राव घर से बाहर निकल रहा होता है, तभी सलीम के घर एक औरत से टकरा जाता है जो सलीम और उसकी पत्नी के कपड़े इस्त्री करके ला रही होती है। फिर शंकर और सुब्बा राव पुलिस स्टेशन चले जाते हैं। थाने आने पर इंस्पेक्टर शंकर पासपोर्ट फाइल देखता है, जिसमें सलीम ने अपना नाम सत्यनारायण बताया था। फिर उसे ध्यान में आता है जब सुब्बा राव उस औरत से टकराया था तब उनके कपड़ों में एक काले कलर का बुर्का देखा था। इंस्पेक्टर शंकर को उन पर शक हो जाता है। वे दोनों फिर से सलीम के घर पहुंचते हैं, जहां इंस्पेक्टर शंकर उस बुर्के को फिर से देखता है। सलीम उसे पैसा देकर बात खत्म करने की बात कहता है। वह धमकी देता है। सलीम उसे कहता है कि तू मेरे background को नहीं जानता। शंकर background की बात सुनकर गुस्से में आ जाता है।
यहाँ मैं एक बात क्लियर कर दूं कि शंकर बचपन से ही अनाथ था, जिस कारण लोग उसका हमेशा background पूछते थे, इसलिए background की बात सुनकर हमेशा शंकर गुस्से में आ जाता था। वे शंकर और उसकी पत्नी को थाने ले आते हैं और सलीम को सलाखों के पीछे बंद कर देते हैं। प्रेस के आने पर इंस्पेक्टर शंकर सलीम को पकड़ने का पूरा क्रेडिट अपने सीनियर इंस्पेक्टर को दे देता है। इस तरह सलीम अपनी पूरी स्टोरी इंटरव्यू में कहता है। रिपोर्टर उससे पूछती है कि शंकर के मिलने पर वह क्या करेगा। सलीम उसे मार डालने की बात कहता है और यह भी बताता है कि अभी-अभी उसका एक घंटा पहले कडप्पा में ट्रांसफ़र हुआ है। अगले सीन में हम कडप्पा के एक हॉस्पिटल को देखते हैं, जहां एक गुंडा जिसका नाम कोंडा रेड्डी है, वह वहां के एक डॉक्टर को ज़बरदस्ती धमकी देकर उसकी प्रॉपर्टी अपने नाम करा लेता है और अपने घर चला जाता है। एक बच्चा अपनी बहन से कोंडा रेड्डी के बगीचे का आम खाने की जिद करता है, तभी कोंडा रेड्डी उसे देख लेता है और अपने पालतू कुत्ते लड़की की ओर छोड़ देता है, जिससे लड़की पूरी तरह से घायल हो जाती है और उस पर केस फाइल हो जाता है। तभी वहां का एसआई कोंडा रेड्डी को कॉल करके यह कहता है कि उस पर केस फाइल हो गई है और उस केस को डील करने वाला कोई मामूली आदमी नहीं है, यह दिमाग से क्रैक इंस्पेक्टर है। अगर जिंदा बचना है तो राजमुंद्री सेंट्रल जेल चले जाओ। वहां उसे एक कैदी कटारी कृष्णा से मिलने को कहता है। वहां पहुंचने पर एक पुलिस वाला कोंडा रेड्डी को उसके बारे में बताता है कि कटारी कृष्णा और जयम्मा पुजारी सिंह के गैंग में काम करते थे। एक दिन मौका पाकर उसने पुजारी सिंह को मार डाला और खुद वहां का मालिक बन गया। उन्होंने कईयों मर्डर और लूटपाट किए। फिर कटारी के आने पर कोंडा रेड्डी उसे बताता है कि कडप्पा के एसपी ने उससे मिलने के लिए कहा है क्योंकि वहां एक नया इंस्पेक्टर आया है। सब लोग उससे क्यों डरते हैं। कटारी दीवार से एक किल उखाड़ कर लाता है और उससे कहता है कि एक किल और उस इंस्पेक्टर शंकर की वजह से वह आज जेल में है। वह अपनी पूरी कहानी शुरू करता है। कटारी कृष्णा एक बहुत बड़ा गुंडा था। उसने लाइफ में बहुत तरक्की की थी, लेकिन उसकी बेटी उसकी बहुत बड़ी कमजोरी थी। उसकी बेटी एक लड़के के साथ टेनिस खेल रही होती है और दूसरी ओर कटारी मीटिंग में बैठा होता है। वह लड़का मोबाइल पे उसकी बेटी के बारे में गलत कहता है, जिस कारण वह उसे मार देता है, क्योंकि उसे अपनी बेटी के बारे में कोई भी गलत बात बर्दाश्त नहीं है। इंस्पेक्टर शंकर कटारी के शहर ओंगले में ट्रांसफ़र होकर आता है। वहां वह हवलदार सुब्बा राव के बेटे कांस्टेबल किरण से मिलता है। वह अपना परिचय देता है। कटारी की साथी जयम्मा को फिल्में देखने का बड़ा शौक है, इसलिए वह हर शुक्रवार फिल्में देखने थिएटर पहुंच जाती है।
थिएटर जाने पर वह देखती है कि कटारी की बेटी नित्या किसी लड़के के साथ बैठी है। मूवी खत्म होने पर वह उनका पीछा करती है और देखती है कि वह कांस्टेबल किरण के साथ बाइक पे बैठकर जा रही है। वह यह बात कटारी को बताती है। कटारी काफ़ी गुस्सा हो जाता है। जयम्मा उसे कहती है कि उसने हाल ही में मर्डर किया है, इसलिए उस लड़के को मारने की ज़िम्मेदारी उसको सौंप दे। कटारी अपने सबसे खतरनाक गुंडे रघुनाथ और उसकी गैंग को बुलाने के लिए कहता है। रघुनाथ और उसका गैंग आदमखोर की तरह दिखाई देते हैं। वे लोग जानवरों के खून को ऐसे ही पी जाते हैं। वे काफ़ी फुर्तीले और ताकतवर गुंडे थे। वे इंसानों को मारने के लिए वोल्फ टेक्निक का इस्तेमाल करते थे, जिसमें वे चाकू से गोद गोद कर इंसान को मार डालते थे और आज तक वे पकड़े नहीं गए। जयम्मा उन्हें कांस्टेबल किरण को मारने की सुपारी देती है। अगले सीन में जब कांस्टेबल किरण रात में कहीं जा रहा होता है, तब रघुनाथ और उसके गुंडे उस पर ताबड़तोड़ हमला करके बड़ी बेरहमी से उसे दौड़ा दौड़ा कर मार डालते हैं। सुबह उसकी लाश एक दलदल में पड़ी हुई मिलती है। इंस्पेक्टर शंकर उसे देखकर काफ़ी निराश और गुस्सा हो जाता है। पोस्टमार्टम से डॉक्टर उसे बताता है कि ऐसा ही केस उसके सीनियर के पास भी आया था। यह हत्या उन्होंने वोल्फ पैटर्न में किया है। वह तुरंत ही इस केस की इन्वेस्टिगेशन शुरू कर देता है और कुछ ऐसे ही पुराने केसेस की गहराई से छानबीन करता है, जहां एक थाने में उसे Katari Krishna के ऊपर की गई एफआईआर की कॉपी मिलती है। वह Katari Krishna को पकड़ने के लिए वहां चला जाता है। दोनों में काफ़ी बहस होती है, जहां कटारी अपने background की बात उससे कह देता है। बाकी तो आप जानते ही हैं। इंस्पेक्टर शंकर कटारी के गुंडों को अकेले ही कपड़ों की तरह धो देता है और उसे हवालात में लाकर बंद कर देता है। जयम्मा उसका बेल इशू करवा कर लाती है और शंकर कटारी को धमकी देकर छोड़ देता है। तभी कटारी और जयम्मा यह देखते हैं कि उसकी बेटी नित्या ने एक एक कांस्टेबल से शादी कर ली है। वे लोग यह देखकर चौंक जाते हैं क्योंकि उस लड़के की जगह उन्होंने कांस्टेबल किरण को गलती से मरवा दिया था। वह कांस्टेबल इंस्पेक्टर शंकर से कहता है कि उस रात थिएटर में नित्या के साथ वही था। कांस्टेबल किरण तो वहां उनका साथ देने आया था। नित्या को घर ड्रॉप करते समय उसे एक किल से चोट लग गई थी, इसलिए उसने किरण को नित्या के साथ भेज दिया और उन्हें जाते हुए जयम्मा ने देख लिया था। उसे लगा होगा कि नित्या और किरण एक दूसरे से प्यार करते हैं, इसलिए उसे मरवा दिया। वे लोग उसे न मार दें इसलिए वह आज तक चुप था, लेकिन इंस्पेक्टर शंकर के आने से उसमें हिम्मत आ गई। शाम को सभी लोग होटल में इनकी शादी की पार्टी कर रहे होते हैं। तभी नित्या की मां आती है और उसे कुछ पैसे देकर शहर से बाहर चले जाने को कहती है, क्योंकि उन्हें शक है कि कहीं उसका पति कटारी उन दोनों को मरवा न दे। रात में शंकर उन्हें बस स्टैंड छोड़ने के लिए जाता है, जहां फिर से रघुनाथ और उसकी गैंग उन पर हमला कर देते हैं। यकीन मानिए दोस्तों, इस मूवी का एक्शन सीन इतना ज़बरदस्त है कि आपको देखकर मज़ा ही आ जाएगा। आगे वे लोग इन गुंडों से लड़ रहे होते हैं कि उनके गैंग का एक गुंडा सिरिनू पकड़ा जाता है। तभी पुलिस वहां आ जाती है और बाकी लोग वहां से भाग जाते हैं। रिमांड में इंस्पेक्टर शंकर उसका अंगूठा काट देता है और वह जयम्मा का नाम बता देता है। तभी कटारी के पास किसी का कॉल आता है और वह कहता है कि सिरुनु ने अपना मुंह खोल दिया है और जयम्मा का नाम बता दिया है। कटारी जयम्मा को थिएटर मूवी देखने भेज देता है और रघुनाथ को जयम्मा को मारने के लिए कहता है, क्योंकि वह मजबूर है। अगर जयम्मा ने पकड़े जाने पर कटारी का नाम बता दिया तो वह मुसीबत में पड़ जाएगा, इसलिए वह जयम्मा को मारने के लिए रघुनाथ को थिएटर भेजता है, जहां इंस्पेक्टर शंकर भी वहां पहुंच जाता है, लेकिन तब तक रघुनाथ जयम्मा को मारकर भाग जाता है। उन्हें दौड़ाते समय शंकर रघुनाथ को गोली मारता है, लेकिन गोली किसी और को लग जाती है और रघुनाथ और उसकी गैंग वहां से भाग जाते हैं। इंस्पेक्टर शंकर सस्पेंड हो जाता है। शंकर घटना वाली जगह पर जाता है, जहां उसे याद आता है कि उसने तो गोली रघुनाथ के पैर में मारी थी, लेकिन उस लड़के को सीने पे कैसे लगी, हो ना हो कुछ तो गड़बड़ है। उसे अपने पिस्टल की गोली भी वहीं मिल जाती है। वह सीधे थाने पहुंचता है, जहां वह वेपन्स रिकॉर्ड मांगता है। रिकॉर्ड देखने पर पता चलता है कि उसमें दो गोलियां मिसिंग है। वह एसआई को पूछता है क्योंकि उसके पास सेम गन थी। शंकर उसे अपनी गन देने के लिए कहता है। वह भागने लगता है। शंकर उसे पकड़ लेता है। फिर वह डर कर कहता है कि वो गोली उसी ने चलाई थी और कटारी का खबरी भी वही है जो उसे हर बात की जानकारी देता है और कटारी की एफआईआर की फाइल उसी ने छुपाई थी जो उसके घर से बरामद होती है। तभी उसके घर पे कटारी का कॉल आता है जो कहता है कि वह एफआईआर और उस एसआई को उसके हवाले कर दे, वरना उसकी पत्नी और बच्चे मारे जाएंगे। यह सुनकर इंस्पेक्टर शंकर हंसने लगता है क्योंकि उसकी wife Kalyani state police academy की टॉपर और ताइक्वांडो में ब्लैक बेल्ट थी और कल्याणी घर पे सभी गुंडों की धुलाई कर देती है। शंकर एसआई और एफआईआर को लेकर अपने सीनियर के पास जाता है। वहां वह पूरी बात बताता है। उनका सीनियर उसे ड्यूटी ज्वाइन करने को कहते हैं और कटारी को पकड़ने का आदेश देते हैं। इंस्पेक्टर शंकर कटारी के सभी गुंडों को मारने लग जाता है। दूसरी ओर कटारी की पत्नी शंकर से बचने के लिए शहर छोड़कर भागने के लिए कहती है, लेकिन वह उसे गुस्से में मार देता है। कटारी रघुनाथ के पास जाता है और उसे इंस्पेक्टर शंकर को मारने के लिए कहता है। शंकर उनकी तलाश करते हुए रघुनाथ के अड्डे पर पहुंचता है, जहां रघुनाथ और उसकी गैंग शंकर पर हमला कर देते हैं।
इंस्पेक्टर शंकर उन्हें चुन चुनकर मारता है और कांस्टेबल किरण की मौत का बदला लेता है। तभी कटारी शंकर पर हमला कर देता है। शंकर उसे भी मारने लगता है, लेकिन वह किसी तरह बचकर एक गाड़ी में बैठ जाता है। तभी गाड़ी की टायर पे एक कील घुस जाती है, जिस कारण गाड़ी पलट जाती है और वह पकड़ा जाता है। शंकर उसे कहता है कि वह जिंदगी भर जिस background की बात कर रहा था, आज उसके साथ कोई भी नहीं है। वह उसे जेल में एक नई जिंदगी जीने के लिए कहता है और वह सरेंडर कर देता है। कटारी की कहानी सुनकर कोंडा रेड्डी डर के मारे थाने जाता है और लड़की पर हुए जुल्म की माफ़ी मांगता है। तभी कोंडा रेड्डी का साला थाने पहुंचता है, सबको धमकी देते हुए फिर से background की बात करता है। इंस्पेक्टर शंकर उनकी धुलाई करके जेल में डाल देते हैं, जहां वे फिर से कटारी से मिलते हैं। कटारी एक आदमी से चाय मांगता है और पचास का नोट देता है। वह चाय देने वाला सलीम था और पचास रुपए के नोट को देखकर गुस्सा हो जाता है। वे लोग उसकी कहानी पूछते हैं और सलीम इंस्पेक्टर शंकर के बारे में बताता है। कटारी और कोंडा रेड्डी जोर जोर से हंसने लगते हैं और मूवी का यहीं दी एंड हो जाता है। कैसे छोटी छोटी चीज़ों ने उन्हें हवालात में पहुंचा दिया। अगर मूवी पसंद आई हो तो comment और सब्सक्राइब करना ना भूलें। Thank you.